जैमाता की दोस्तों दिवाली से ठीक एक दिन पहले मनाई चाती है नरक चतुरदशी यानि छोटी दिवाली जिसे रूप, चोदस या काली चतुरदशी भी कहा जाता है मानेता है कि कार्थी कृष्न चतुरदशी को विधी विधान से पूजा करने से व्यक्ति के सभी पाप दूर हो जाते हैं दिवाली से दो दिन पहले धन तेरस आती है उसके बार नरक चतुरदशी यानि छोटी दिवाली आती है चोटी दिवाली इसलिए कहते हैं क्योंकि इसके एक दिन बार बड़ी दिवाली आती है यानि पूरी दिपावली आती है इस दिन नरक चतुरदशी का क्या महत्व है कौन सी कथा इसके पीछे है नरक चतुरदशी की दो लोग कथा हम आपके सामने आज इस वीडियो में शेयर कर रहे हैं पहली कथा के अनुसार आज के दिन भगवानशी कृष्ण जी ने अत्याचारी और दुराचारी असुर नरकासुर का वद किया था और नरकासुर की कैद में जो 16101 कन्याई थी जो राजकुमारियां थी जिनको नरकासुर ने बंदी बना रखा था नरकासुर को मार कर नरकासुर के बंदी ग्रहे से 16100 कन्याई को उन्होंने सास सम्मान भगवानशी कृष्ण जी ने कैद मुक्त कराया था और उन्हें अपनी अरधांगनी बनाया था क्योंकि 16,100 कन्याओं को असूर की कैद में होने की वज़े से कोई भी उन्हें समाज में सविकार नहीं करता इसलिए भगवानशी कृष्ण जी की 16,100 रानिया थी इस जिन्वरत करने से भगवानशी कृष्ण जी की विशेश कृपा होती है और मालक्षमी जी की प्राप्ती होती है दूसरी कथा कि अनुसार रती देव नामा के एक पुन्या आत्मा राजा था उन्होंने अंजाने में भी कोई पाप नहीं किया था लेकिन मृत्यू के समय यमदूत उनके सामने आकर खड़े हो गए यमदूतों को देखकर राजा बड़ा ही अशर्य चक्कित हुआ और कहने लगा मैंने तो अपनी जीवन में कोई पाप नहीं किया है फिर तुम लोग मुझे लेने क्यों आए हो इसका क्या मतलब है क्या मैं मुझे नर्क जाना पड़ेगा आप किरपा करके मुझे बताएं कि सबराद के कारण मुझे नर्क में भेजना पड़ा है यह सुनकर यमदूत ने कहा हे राजन एक बार आपके द्वार से एक ब्रामन भूखा लोट गया था उसी पाप के कारण आपको यह फल मिला है राजा ने यमदूत से एक वर्ष का समय मांगा यमदूतों ने राजा को एक वर्ष की महलत दे दी राजा अपनी प्रेशानी लेकर राज रिशियों के पास पहुँचे उन्होंने अपनी सारी कहानी सुनाई और पाप मुक्ति का उपाय पूछा तब रिशियों ने उन्हें बताया कार्तिक मास के क्रिश्न पक्ष की चतुर्दशी का तुम वरत करो ब्रामनों को भोजन कराओ दान धक्षना दो जिससे तुम्हारे सारे अप्राक्षमा हो जाएंगे राजा ने वैसे ही किया जैसे रिशियों ने बताया था इस प्रकार राजा पाप मुक्त हुआ और उन्हें विश्नु लोग की प्राप्ति हुई उसी दिन से पाप मुक्ति के लिए और नर्क की यातनाओं से मुक्ति के लिए बू लोग में रहने वाले लोग कार्थिक चतूरदशी का वरत करते हैं कथा सुनते हैं कथा सुनने मातर से व्यक्तियों को इस लोग और प्रलोग दोनों का सुप्राप्त होता है आशा है मित्रों आपको नरक चतूरदशी की ये दोनों कथाएं अच्छी लगी होंगी अच्छी लगी है तो आप हमारे चैनल को जूर सब्सक्राइब करें लाइक करें वीडियो को शेयर भी करें और कमेंट बोक्स में जैमा लक्षमी अवश्य लिखें